haryana विधानसभा सीटों के उम्मीदवारों का बीजेपी का मंथन दिल्ली में लगातार जारी है। शनिवार को भी तकरीबन तीन घंटे haryana विधानसभा चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान के आवास पर छोटी टोली की बैठक हुई। इसमें खुद धर्मेंद्र प्रधान बैठक में मौजूद रहे। साथ ही साथ केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल, haryana के मुख्यमंत्री नायब सैनी और haryana बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मोहन लाल बड़ौली इस बैठक में शामिल रहे। गुरुग्राम में हुई दो दिवसीय बैठक के बाद दिल्ली में बैठकों का दौर जारी है और उसके बाद से लगातार बैठकें हो रही हैं, जिसको लेकर चर्चाएं जारी हैं। आप देख सकते हैं कि बिप्लब देव भी यहां पहुंचे हैं और लगातार चूंकि बैठकें चल रही हैं और इसी तरह से तमाम लोग बैठकों में पहुंच रहे हैं। और चूंकि haryana विधानसभा सीटों की नब्बे सीटों पर जो उम्मीदवारी को लेकर फैसला होना है कि किसको टिकट दिया जाए, उसको लेकर दिल्ली में मंथन का दौर जारी है और उसी के तहत तमाम जो नेता है वो पहुंच रहे हैं। आप देख सकते हैं कि केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल भी यहाँ पे मौजूद है, धर्मेंद्र प्रधान जो प्रभारी हैं वो यहाँ मौजूद है, मुख्यमंत्री नायब सैनी के साथ तमाम तरह की बैठकें हो रही हैं और इस बैठकों का दौर जारी है। देखना है कि कब तक haryana विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी अपने उम्मीदवारों का ऐलान करती है, लेकिन उससे पहले प्रदेश स्तर पर संगठन अपनी जो तैयारी है वो कर रहा है। केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल यहाँ मौजूद हैं, तस्वीरों में आप देख सकते हैं, और साथ ही साथ धर्मेंद्र प्रधान प्रभारी यहाँ पे मौजूद है, मुख्यमंत्री भी लगातार बैठकों का दौर कर रहे हैं। जो प्रदेश स्तर पे संगठन की तरफ से जो सूची तैयार की जाएगी उसको केंद्रीय चुनाव समिति के पास भेजा जाएगा। केंद्रीय चुनाव समिति मोहर लगाएगी कि, कि जो नब्बे विधानसभा सीटें हैं haryana की, उसमें बीजेपी किस किस को चुनावी मैदान में उतार रही है। ये भी कहा जा रहा है कि कुछ मौजूदा विधायकों के टिकट इस बार काटे जा सकते हैं। तो इसी तरह से बैठकों का दौर दिल्ली में लगातार जारी है और केंद्रीय चुनाव समिति के पास जो पैनल भेजा जा रहा है उसको फाइनलाइज करने का जो दौर है लगातार अलग-अलग बैठकों के तरीके से हो रहा है। कैमरामैन प्रियदर्शन के साथ दिल्ली से SuryaSamachar के लिए विनय सिंह।